लार ग्रंथियों के इस परिचय को Head and Neck Cancer Australia द्वारा लार ग्रंथि cancer से प्रभावित रोगियों और परिवारों के लाभ के लिए निर्मित किया गया है। लार ग्रंथियाँ लार या थूक कहा जाने वाला तरल पदार्थ बनाने और इसका स्राव करने के लिए जिम्मेदार होती हैं। मुँह को नम और चिकनाई युक्त बनाए रखने के लिए लार महत्वपूर्ण होती है, जिससे भोजन को चबाना और निगलना आसान हो जाता है। लार मुँह को साफ़ भी रखती है, अपने भोजन का स्वाद उठाने में आपकी मदद करती है, दांतों को सड़न से बचाती है और इसमें भोजन को पचाने के लिए एंजाइम्स भी होती हैं। तीन प्रमुख प्रकार की लार ग्रंथियाँ होती हैं, पैरोटिड, सबमैंडिबुलर और सबलिंगुअल ग्रंथियाँ। हर प्रकार की दो ग्रंथियाँ होती हैं, दोनों तरफ़ एक एक। छोटे आकार की सैकड़ों अप्रमुख लार ग्रंथियाँ भी होती हैं, जो मुँह और गले की पूरी श्लेष्मा में फैली हुई होती हैं। सबसे बड़े आकार की लार ग्रंथि पैरोटिड ग्रंथि है और सबसे अधिक लार ग्रंथि ट्यूमर्स इसी में विकसित होते हैं। चेहरे की मांसपेशियों को नियंत्रित करने वाली तंत्रिका, जिसे फेशियल नर्व कहा जाता है, पैरोटिड ग्रंथि से होकर गुजरती है। ये तंत्रिका आपको मुस्कुराने, बोहें चढ़ाने, आँखें बंद करने और बोहें ऊपर उठाने देती है। सौभाग्य से अधिकांश पैरोटिड ट्यूमर्स cancer में नहीं होते हैं। पैरोटिड ग्रंथियों में लिम्फ नोड्स भी होती हैं। कभी कभी त्वचा के cancer जैसे स्क्वैमस सेल कार्सिनोमास और मेलानोमास पैरोटिड ग्रंथियों में स्थित लिम्फ नोड्स में फैल सकते हैं। लिम्फ नोड्स गर्दन में स्थित फली के आकार की ग्रंथियाँ होती हैं जो संक्रमण के प्रति प्रतिरक्षण तंत्र की सुरक्षा का हिस्सा हैं। सबमैंडिबुलर ग्रंथियों के बगल में तीन महत्वपूर्ण तंत्रिकाएँ पाई जाती हैं। ये जीभ को गति, आभास और स्वाद देती हैं और निचले होंठ में गति पैदा करती हैं। प्रमुख लार ग्रंथियों में से सबसे छोटे आकार की लार ग्रंथियाँ सबलिंगुअल ग्रंथियाँ होती हैं और इनमें शायद ही कभी ट्यूमर विकसित होते हैं, लेकिन जब वो विकसित होते हैं तो वो अक्सर कैंसरमय होते हैं। किसी भी लार ग्रंथि में शुरू होने वाले cancer को लार ग्रंथि cancer कहा जाता है। यदि लार ग्रंथि में cancer विकसित होता है तो इसके कारण कान के आगे की ओर, जबड़े की हड्डी के नीचे, मुँह के अंदर या गर्दन में गांठ पैदा हो सकती है। इनके कारण कभी-कभी चेहरे में कमजोरी, सुन्नता या दर्द हो सकता है। कभी-कभी पूरी तरह से मुँह खोलने में कठिनाई भी हो सकती है। अधिकांशतः ये लक्षण लार ग्रंथि cancer के कारण नहीं होते हैं, लेकिन यदि आपके शरीर में इनमें से कोई भी लक्षण कुछ सप्ताहों से अधिक समय के लिए बने रहते हैं तो अपने डॉक्टर के साथ बात करें ताकि समस्याओं का जल्द से जल्द निदान और इलाज किया जा सके। आमतौर पर लार ग्रंथि कैंसरों का इलाज सर्जरी से किया जाता है। कुछ रोगियों को कई उपचारों का संयोजन दिया जाता है, जिसमें कीमोथेरेपी शामिल है। आपके विशेषज्ञ cancer के आकार और स्थान के आधार पर आपके लिए उपयुक्त उपचार विकल्पों के सुझाव देंगे। और अधिक जानकारी के लिए कृपया www.headandneckcancer.org.au पर जाएँ।